मित्रों नमस्कार, मेरा नाम है rajendra Singh और आप देख रहे हैं View Point with rajendra। सामान्य अध्धयन श्रृंखला के अंतर्गत प्रस्तुत है आठवां अंक। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन की बटन को ज़रूर दबा दें, जिससे आने वाली महत्वपूर्ण वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। तो फिर आइए प्रश्नों को हल करते हैं। पहला प्रश्न है, किस फसल में नील हरित शैवाल का प्रयोग जैविक उर्वरक के रूप में सबसे लाभदायक होगा? ए धान में, बी गेहूं में, सी मूंग में, डी सोयाबीन में। तो इसका सही उत्तर है ए धान में। नील हरित शैवाल जो कि प्रकाश संश्लेषण से ऊर्जा उत्पादन करता है, धान के फसल में इसका प्रयोग जैविक उर्वरक के रूप में सबसे लाभप्रद होता है। अगला प्रश्न है, धान में सफेदा रोग की रोकथाम के लिए छिड़काव किया जाता है। ए जिंक सल्फेट का, बी बोरिक्स का, सी कैल्शियम सल्फेट का, डी फेरस सल्फेट का। तो इसका सही उत्तर है डी फेरस सल्फेट का। यानी कि धान में सफेदा रोग की रोकथाम के लिए फेरस सल्फेट का प्रयोग या छिड़काव किया जाता है। अगला प्रश्न है, स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है। ए आयरन, क्रोमियम एवं निकल, बी आयरन, एल्यूमिनियम एवं निकल, सी कॉपर एवं एल्यूमिनियम, डी आयरन, जिंक एवं निकल। तो इसका सही उत्तर है ए आयरन, क्रोमियम एवं निकल। स्टेनलेस स्टील में आयरन, क्रोमियम एवं निकल का उपयोग होता है। अगला प्रश्न है, प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में समय लगता है। ए आठ सेकंड, बी एक मिनट, सी आठ मिनट, डी पंद्रह मिनट। तो इसका सही उत्तर है सी आठ मिनट। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में 8.20 मिनट का समय लगता है। अगला प्रश्न है, नचिकेता आख्यान किस उपनिषद में मिलता है? A Kathopanishad, B Kenopanishad, C Chandogya Upanishad, D उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ए कठोपनिषद। नचिकेता आख्यान कठोपनिषद में मिलता है। इसमें यम द्वारा नचिकेता को ब्रह्म विद्या का उपदेश दिया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने भारत में हो रही मिशनरी गतिविधियों को आत्मघाती एवं शांति के लिए खतरा माना था? A Lord Wellesley, B Lord Dalhousie, C Lord William Bentinck, D Lord Cornwallis. तो इसका सही उत्तर है ए लॉर्ड वेलेजली।
लॉर्ड वेलेजली ने भारत में हो रही मिशनरी गतिविधियों को आत्मघाती एवं शांति के लिए खतरा माना था। अगला प्रश्न है, दिल्ली दरबार आयोजित हुआ था ए 1913 में, बी 1912 में, सी 1911 में, डी 1910 में। तो इसका सही उत्तर है सी 1911 में। दिसंबर 1911 में ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम और महारानी मैरी के आगमन पर दिल्ली में एक दरबार का आयोजन हुआ। दिल्ली दरबार में ही सम्राट ने बंगाल विभाजन को रद्द घोषित किया और साथ ही बिहार और उड़ीसा को बंगाल से अलग कर दिया था। अगला प्रश्न है, भारत में अंग्रेजों के शासनकाल में सभी तीनों गोलमेज सम्मेलन आयोजित हुए थे। ए दिल्ली में, बी लंदन में, सी बॉम्बे में, डी कलकत्ता में। तो इसका सही उत्तर है बी लंदन में हुए थे। भारत में अंग्रेजों के शासनकाल में तीन गोलमेज सम्मेलनों का आयोजन लंदन में हुआ था। प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 से 13 जनवरी 1931 तक आयोजित किया गया, जिसमें भारतीय उदारवादी दल, मुस्लिम लीग, हिंदू महासभा, दलित वर्ग, व्यापारी वर्ग तथा रजवाड़ों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। और दूसरा गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक चला था। और तीसरा गोलमेज सम्मेलन 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 तक हुआ, आयोजित किया गया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत में अंतर्राज्यीय परिषद स्थापित की गई? ए 1988, बी 1990, सी उन्नीस सौ बानवे, डी उन्नीस सौ चौरानवे। तो इसका सही उत्तर है बी 1990 में। संविधान का अनुच्छेद दो केंद्र एवं राज्य के मध्य समन्वय स्थापित करने के उद्देश्य से अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान करता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस संशोधन ने पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया? ए इकहत्तरवां, बी बहत्तरवां, सी तिहत्तरवां, डी चौहत्तरवां। तो इसका सही उत्तर है सी तिहत्तरवां संविधान संशोधन। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय विकास परिषद कब गठित की गई? ए 26 जनवरी 1950 को, बी 15 मार्च 1950, सी 6 अगस्त उन्नीस सौ इक्यावन, डी 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन। तो इसका सही उत्तर है डी 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन।
अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में खाद्य सुरक्षा कानून किस समय से लागू किया गया? ए एक मार्च 2016, बी एक मार्च 2015, सी एक मार्च 2014, डी 15 अगस्त 2015। तो इसका सही उत्तर है ए एक मार्च 2016 से उत्तर प्रदेश सरकार ने संपूर्ण प्रदेश में खाद्य सुरक्षा कानून को लागू कर दिया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश की संसद विश्व की पूर्णतः सौर ऊर्जा संचालित संसद हुई? बांग्लादेश, बी चीन, सी जर्मनी, डी पाकिस्तान। तो इसका सही उत्तर है डी पाकिस्तान। पाकिस्तान की संसद पूरी तरह से सौर ऊर्जा से संचालित होने वाली दुनिया की पहली इमारत बन गई है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से आम की किस प्रजाति को भारत से निर्यात हेतु सर्वाधिक प्राथमिकता दी जाती है? ए लंगड़ा, बी चौसा, सी अल्फांसो, डी फजली। तो इसका सही उत्तर है सी अल्फांसो। आम की अल्फांसो प्रजाति को भारत से निर्यात हेतु सर्वाधिक प्राथमिकता दी जाती है। इसे हापुस भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस फसल से तेल तथा रेशा दोनों ही पर्याप्त मात्रा में प्राप्त होते हैं? ए सनई से, बी सरसों से, सी जूट से, डी अलसी से। तो इसका सही उत्तर है डी अलसी से। अलसी की खेती उत्तर एवं मध्य भारत में अच्छी तरह से की जाती है। अलसी के बीज से तेल निकलता है और तेल से साबुन भी बनाया जाता है। इसके पौधे से रेशे निकाला जाता है और रेशे से कपड़े व अच्छी गुणवत्ता वाले पेपर बनाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, ब्रह्मोस मिसाइल को संयुक्त रूप से विकसित किया है ए भारत और जापान ने, बी भारत और अमेरिका ने, सी भारत और रूस ने, डी भारत और बांग्लादेश ने। तो इसका सही उत्तर है सी भारत और रूस। BrahMos supersonic cruise missile Bharat एवं रूस द्वारा संयुक्त रूप से विकसित की गई मिसाइल है। ब्रह्मोस मिसाइल का नामकरण भारत की ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मोस्कवा नदी के नाम पर किया गया है। अगला प्रश्न है, कीटभक्षी पौधे जिस मृदा में उगते हैं उसमें अल्पता होती है ए नाइट्रोजन की, बी मैग्नीशियम की, सी कैल्शियम की, डी पोटेशियम की। तो इसका सही उत्तर है ए नाइट्रोजन की। कीट भक्षी पौधे जिस मृदा में उगते हैं उसमें नाइट्रोजन की कमी होती है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जैव अणु एक प्रकार का प्रोटीन है? A glycogen, B starch, C keratin, D cholesterol. तो इसका सही ऑप्शन है सी केरेटिन। जैव अणु जटिल कार्बनिक अम्ल होते हैं और इनका निर्माण सजीवों के शरीर में होता है। मनुष्यों के नाखून एवं बालों में पाए जाने वाला केरेटिन एक प्रकार का प्रोटीन होता है। अगला प्रश्न है, भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक किसे कहा जाता है? ए लॉर्ड लिटन को, बी लॉर्ड रिपिन को, सी लॉर्ड कर्जन को, डी डलहौजी को। तो इसका सही उत्तर है B Lord Ripon. Lord Ripon के कार्यकाल में प्रस्तुत स्थानीय स्वशासन प्रस्ताव अठारह सौ बयासी ईस्वी से भारत में आधुनिक स्थानीय स्वशासन का प्रारंभ माना जाता है। लॉर्ड रिपिन को स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के लिए कम से कम कितने दिन की पूर्व सूचना आवश्यक है? ए सात दिन, बी चौदह दिन, सी इक्कीस दिन, डी तीस दिन। तो इसका सही उत्तर है बी चौदह दिन। भारतीय संविधान के अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने का वर्णन किया गया है और इसके लिए संकल्प प्रस्तावित करने से कम से कम चौदह दिन पूर्व लिखित सूचना देना आवश्यक है। अगला प्रश्न है, भारत में किसी राज्य के राज्यपाल को पद और गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाता है? ए भारत का राष्ट्रपति, बी भारत का उपराष्ट्रपति, सी राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या फिर डी राज्य की विधानसभा अध्यक्ष। तो इसका सही उत्तर है सी राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। अनुच्छेद एक सौ उनसठ के अनुसार राज्यपाल अपना पद ग्रहण करने से पूर्व उस राज्य के संबंध में आधिकारिकता का प्रयोग करने वाले उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या उसकी अनुपलब्ध उसकी अनुपलब्धता में उस उच्च न्यायालय के उपलब्ध वरिष्ठतम न्यायाधीश के समक्ष शपथ लेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में तेल शोधन कारखाना नहीं है? A Gujarat, B Kerala, C Chhattisgarh, D Paschim Bengal. तो इसका सही उत्तर है सी छत्तीसगढ़, यानी कि छत्तीसगढ़ राज्य में तेल शोधन कारखाना नहीं लगा है, बल्कि गुजरात में कोवली, वडनार एवं जामनगर में तेल शोधन कारखाना है और केरल में कोच्चि में तेल शोधन कारखाना है, जबकि पश्चिम बंगाल में हल्दिया में तेल शोधन कारखाना स्थित है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी ऑस्ट्रेलिया में नहीं बहती है? A Hunter river, B Flinders river, C Orange river, D Gilbert river. तो इसका सही उत्तर है सी ऑरेंज रिवर। ऑरेंज नदी जो है दक्षिण अफ्रीका की सबसे लंबी नदी है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक जीवोम नहीं है? ए रेगिस्तान, बी घास का स्थल, सी पारिस्थितिकी तंत्र, डी टुंड्रा। तो इसका सही उत्तर है सी पारिस्थितिकी तंत्र। जीवोम एक बृहद प्राकृतिक पारितंत्र है जिसमें पौधे और जानवरों के समुदाय शामिल होते हैं। यहाँ पर सभी जीव जंतुओं में न्यूनतम समान विशेषताएं होती हैं और जीवोम के सभी क्षेत्रों में समान पर्यावरणीय परिस्थितियाँ पाई जाती हैं। सामान्यतः एक जीवोम को वहाँ की प्रमुख वनस्पति के आधार पर जाना जाता है और उसी के आधार पर उसका नामकरण होता है। अगला प्रश्न है, दुधवा नेशनल पार्क निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ए असम में, बी उत्तराखंड में, सी राजस्थान में, डी उत्तर प्रदेश में। तो उसका उत्तर है D Uttar Pradesh. Dudhwa national park Uttar Pradesh के लखीमपुर खीरी जिले में स्थित है, जिसका क्षेत्रफल लगभग 490 वर्ग किलोमीटर है। वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में दुधवा नेशनल पार्क, करतनिया घाट और किशनपुर पशु विहार को मिलाकर दुधवा टाइगर रिजर्व बनाया गया, जिसका क्षेत्रफल 204 वर्ग किलोमीटर है। तो फिर मित्रों, आज बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में और कुछ नए प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।